दोस्तों अपने माजी के लिए एक बर या वीडियो पूरा जरूर देख लीजेगा ज़क में धवा से नहीं ठीक होता है तो हमारी नजरे उतारती है वो माँ है साहब हार कहां मानती है उपर जिसका अंत नहीं है उसे आस मा कहते हैं इस जहां में जिसका अंत नहीं है उसे हम मा कहते हैं किसी में क्या खूब कहा है कि मेरे तकदीर में एक भी गम ना होता यदि तकदीर लिखने का हक मेरी मा को होता मा की दुआ कभी खाली नहीं जाती मा की बाते कभी टाली नहीं जाती अरे चार-पांच बच्चे तो यूँ ही पाल देती है मा बरतंद होके लेकिन कितनी सर्म की बात है चार-पांच बच्चों से एक मा पाली नहीं जाती गिल लोती है दिन बेगर मेरे गुजारे हैं कितने कैसे कह दू मैं भला कि अनपर है मेरी मा मांगने पर पूरी जहां हर मन्नत होती है मा के पैरों में वो जन्नत होती है ना जाने क्या था मा के उस फूंक में हर चोट ठीक हो जाया करती थी मा की हलकी सी एक चपत जमीन को सारा दर्ड ही गायफ कर दिया करती थी तेरे डिब्बे की वो दो रोटिया कहीं बिकती नहीं मा महंगे महंगे होटलों में आज भूक मिटती नहीं मा भरे घर में तेरी आहट मिलती नहीं मा तेरी बाहों की नर्माहट कहीं मिलती नहीं मा मैं तन पर लादे फिरता हूँ दू साले रेस मी लेकिन तेरी गोदी की गर्माहट कहीं मिलती नहीं मा आज फिर गुजरा जवाना याद आता है मुझे घर का खाना याद आता है दिन भर की ठकावट जब भूख में बदलती है वो प्यार से माता खिलाना याद आता है मेरे खातिर तेरा रोटी पकाना याद आता है अपने हाथों को चुले में जलाना याद आता है और डाट डाट कर तेरा खाना खिलाना याद आता है मेरे वास्ते तेरा पैसा बचाना याद आता है कहीं हो न जाये घर की मुसीवते मुझे को मालूम छुपा कर तकलीफ है तेरा मुस्कुराना याद आता है जब आये थे तुझे हम छोड़ कर परदेश बेरी मा मुझे तो तेरा बहुत आंसु बहाना याद आता है हालात बुरे थे मगर अमीर बना कर रखती थी हम गरीब थे ये बस हमारी मा जानती थी बहुत बुरा हूँ मैं पर मुझे को बहुत भला कहती है अपना गंदा बच्चा भी मादूद का धुला कहती है मैंने अपने मा के कंधे पर सर रख कर पूछा अपने कंधों पर कब तक सोने देगी मा तो मा ने बड़ा प्यारा सा जबाब दिया कि जब तक लोग मुझे अपने कंधों पर ना उठा ले हर रिष्टे में मिलावट देखी है कच्चे रंगों की सजावट देखी है लेकिन सालों साल देखा है मा को उसके चेहरे पर ना कभी ठकावट देखी है ना मंता में कोई मिलावट देखी है जब हम बोलना नहीं जानते थे तब हमारे बोले बिना मा हमारी बातों को समझ लेती थी और आज हम बातों बातों में कह देते हैं छोड़ो ना मा तुम क्या समझोगी ना जाने मा क्या मिलाया करती है आटे में एक घर की रोटिया कहीं और नहीं मिलती मा ना होती तो वफा कौन करेगा ममता का हक भी कौन अदा करेगा रब हर एक माँ को सलामत रखना वरना हमारे लिए दूआ कौन करेगा क्यों ख्याल नहीं रहता है हम को उनका वो बस हर पल हमारी याद करती है जब बेजाती है किसी मंदिर या मसज़िद में सबसे पहले हमारी ही सलामति की दूआ करती है जन्नत का हर लमहा दिदार किया था गोर में उठा कर जब माने प्यार किया था कौन सी है वो चीज जो यहां नहीं मिलती सब कुछ मिल जाता है पर मा नहीं मिलती सो जाती है रात भी ठक कर पर मा जाक कर अवलाद की राह तकती है मा से महान कोई हो ही नहीं शक्ता मा बिमारी में भी परिवार की सलामती के लिए बरत रखती है चूर चूर होकर न जाने कहां दफन हो जाती है जब कोई बद्वा मेरी मा की दुआ से डगराती है लोग सोना पाते हैं नरम विस्तर की बाहों में चैन से मुझे तो मा के गोदी में जमीन पर ही नीद आ जाती है रूल के रिष्टो की ये गहराई तो देखिए चोट लगती है तो हमें चिलाती है मा हर खुसियों में मा को भले ही भोल जाएं जब मुसीबत आए तो याद आती है मा घुटनों से रेंगते रेंगते कप पेरों पर खड़ा हुआ तेरी मंता के च्छाओं में जाने कप बड़ा हुआ कलाटी का दूद मलाई आज भी सब कुछ वैसा है में ही में हूं हर जगव प्यार तेरा कैसा है ख्याल ए यार हर गम को टाल देता है सुकून दिल को तुम्हारा जमाल देता है ये मेरी मा के दुआओं का फैज है मुझ पर मैं डूबता हूँ तो समंदर उच्छाल देता है गरीब हूँ किसी जड़दार से नहीं मिलता जमीर बेच कर किसी मकार से नहीं मिलता जो हो सके तो इसको संभाल कर रखना ये मा का प्यार है जो कहीं बाजार में नहीं बिलता मेरी गलतियों को माव कर देती है बहुत गुस्ये में होती है तो भी प्यार देती है होठों पे उसके हमेशा दुआ होती है ऐसी सिर्फ और सिर्फ मा होती है एक बेवफा को मैंने गले लगा लिया, हीरा समझ कर काच का टुकड़ा उठा लिया, दुस्मर तो चाहता था मुझको मिटाना मगर, मा के दुआओं ने मुझको बचा लिया, मेरी दुनिया में इतनी जो सोरत है, ए मेरी मा के बदौलत है, ए मेरे भगवान और क्या देगा त क्योंकि दुनिया में कुछ लोग ऐसे भी हैं, जिनके पास या तो खाना नहीं है, या मा नहीं है, भगवान से दुआ मांगते समय, इतना जरूर दुआ में मांग लेना, कि मा बिना कोई घर ना हो, और कोई मा बेघर ना हो, अगर आप भी चाहते हैं कि कोई भी मा बेघर तो इस वीडियो को जितना हो सके, उतना सेयर कीजिए, मैं मिलूंगा आप से अगले वीडियो में, तब तक के लिए, जे हिंद, जे भारत, वंदे मातरम, अपना और अपने मा का ख्याल रखिये